तो geometrical isomerism को अगर देख ले, अभी एक भी क्वेश्चंस नहीं छूटने वाले टॉपिक्स है, ठीक है, कभी भी इसको लाइटली भी नहीं लेने हैं और थोड़ी देर में समझाते हुए निकल जाऊंगा एकदम क्वेश्चन प्रैक्टिस के साथ। बस ध्यान देने वाली बात है, geometrical isomerism होता क्या है। तो सुनना, ऐसे स्टीरियो आइसोमर्स जिसके इंटर कन्वर्ट नहीं कर सकते। इंटर कन्वर्ट मीन्स अगर मेरे पास, जैसे इसमें पहले देख लेते हैं, इसके फॉर्म सिस ट्रांस पढ़ने, E and z form पढ़ने, syn and anti form पढ़ने और साइक्लोएल्केन्स में हम लोग को पढ़ने। cis ट्रांस तुम लोगों ने बचपन से पढ़ रखे होंगे कि cis ट्रांस आइसोमर क्या है। क्या है cis ट्रांस आइसोमर? जिसमें एक डबल बॉन्ड, जैसे कि बोल सकते हैं रेस्ट्रिक्टेड बॉन्ड होनी ज़रूरी है दो कार्बन के बीच में। क्या तो नहीं नहीं, दो नाइट्रोजन भी हो सकते हैं, दो ऑक्सीजन भी, जो भी पॉसिबल हो वो भी एटम्स हो सकते हैं। बहुत लोगों को यही दिक्कत होती है कि दो कार्बन ही होते हैं, नहीं दो कार्बन ही नहीं, कोई भी एटम्स हो सकते हैं यहाँ पे, जो भी पॉसिबल हो। रेस्ट्रिक्टेड बॉन्ड चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे जो एटम्स होनी चाहिए वो दोनों डिफरेंट होनी चाहिए। अगर ये ए है तो ये बी होनी चाहिए। यहाँ cis ट्रांस अगर देख रहे हैं तो यहाँ पे भी ए होनी चाहिए, यहाँ पे भी बी होनी चाहिए। ये ए बी को उल्टा कर सकते हैं बट इनके एटम्स को इंटर कन्वर्ट नहीं कर सकते एट रूम टेम्परेचर। तो geometrical isomers define, define से ही क्लियर है कि एटम्स कैनट बी इंटर कन्वर्टेड, ये क्लियर रखना थोड़ा सा। इसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पे इस टाइप के फॉर्म जिसमें सेम ग्रुप सेम साइड में है, सुनना सेम साइड, इधर ऊपर ही साइड में सेम ग्रुप्स है, इसको बोलते हैं सिस आइसोमर्स। जबकि अगर ये सेम ग्रुप जैसे ए हुआ ऑपोजिट में ए हो गया, ये बी हो गया ऑपोजिट में बी हो गया, तो सेम ग्रुप्स ऑपोजिट साइड में है, तो इसको बोलते हैं ट्रांस आइसोमर। ट्रांस आइसोमर ये बचपन से पढ़ते आ रहे हो, इसमें मैं ज़्यादा चर्चा नहीं करूंगा। फिर भी मैं अगर देखना चाहूँ तो इसमें ये चीज़ें पूछी जा सकती है कि आइसोमर्स, geometrical आइसोमर्स शो करने के लिए कार्बन को क्या sp2 हाइब्रिडाइज्ड होना ज़रूरी है? तो सिस ट्रांस शो करने के लिए sp2 हाइब्रिडाइज्ड होना ज़रूरी है, लेकिन इन साइक्लोएल्केन देखेंगे तो बिना sp2 हाइब्रिडाइजेशन कार्बन के भी geometrical आइसोमर शो होंगे, बिना sp2 कार्बन के भी geometrical आइसोमर शो होंगे, इसलिए ये sp2 की कंडीशन गलत होती है। ये ज़रूर लिखता है कि sp2 हाइब्रिडाइजेशन कार्बन की मस्ट होनी चाहिए क्या, तो घंटा होनी चाहिए, मस्ट नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ें थोड़ी सी क्लियर करना। अगर मैं E Z form की बात करूँ, सुनते चलना, E Z form की बात करूँ तो बोलोगे सर geometrical isomerism cis trans तो हो ही गया, same side means cis, opposite side means trans. तो ये ई एंड जेड क्या है? मैं बोलूँगा E and Z cis trans के बाद वाली फॉर्म है ज्योमेट्रिकल की ही, लेकिन इन्होंने सिस ट्रांस ने ये बोला था सेम ग्रुप सेम साइड हो, सेम ग्रुप सेम साइड हो तो सिस। लेकिन अगर ऐसा हो जाए तो जैसे ए बी सी डी, ये तो इसमें कोई सेम ग्रुप नहीं है। अगर A and C same side है तो हम लोग क्या बोलेंगे, सिस और ट्रांस। तो सेम ग्रुप सेम साइड होता तब ना सिस बोलते, यहाँ तो सर ए एंड सी है तब क्या बोले। तो सुनना, यहाँ पे इस तरह के लिए E and Z form use किया गया। E and z form बताया जिसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, मान लेते हैं सी एंड डी की मैं सी की प्रायोरिटी ज़्यादा है मान लिया मैंने, तो ये मोर प्रायर ग्रुप है। ए एंड बी में ए की प्रायोरिटी ज़्यादा है तो ए की, ए को मान लिया मोर प्रायर, इन दोनों में कंटिन्यू करूंगा, इन दोनों में कंटिन्यू करूंगा प्रायोरिटी देख के। इसकी प्रायोरिटी और इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है दोनों साइड में, दोनों मोर प्रायर ग्रुप दोनों सेम साइड है तो इसको बोलूँगा सिस। अगर यहीं पे यही बातें कर लूँ ए डी सी बी, ये देखो ये प्रायर है ये प्रायर है, दोनों अपोजिट है तो इसको बोलूँगा ट्रांस। लेकिन यहाँ सिस ट्रांस ने सेम सेम ग्रुप की बातें की थी, यहाँ सेम सेम ग्रुप नहीं है इसलिए ई एंड जेड की बात करूँगा। तो जब सेम साइड होता है तो जेड फॉर्म बोलते हैं और सेम साइड ई डिफरेंट होते हैं तो ई फॉर्म बोलते हैं। Z for Zusammen, Z U double S A M N, Zusammen. E form stage, स्टेजिन होता है, E S T G E G E N, स्टेजिन होता है, ऐसे कुछ नाम है, खैर इसका नाम से मतलब नहीं है। इसका मतलब होता है ई का मतलब अपोजिट फॉर्म, ऐसे हम लोग को लिख के भी पता चलता है। देखो ई लिखा मीन्स सेम साइड आ रहा है, दोनों सेम साइड, मीन्स हम लोग इसको याद रखने के लिए अपोजिट करेंगे। और जेड लिखा तो ये अपोजिट साइड आ रहा है, इसके एंड इसके एंड दोनों अपोजिट साइड है, मीन्स सेम साइड करके इसको याद रखेंगे। जब भी सेम साइड में हो तो इसका अपोजिट होना चाहिए, जब भी अपोजिट साइड में तो इसका सेम होना चाहिए। याद करने के लिए मैंने ये बताया, मैंने भी ऐसे ही याद कर रखे इसलिए तुम लोग को भी ऐसे ही बता दिया, ठीक है। अगर थोड़ा सा क्वेश्चंस के ऊपर देखें, यहाँ पे सर आपने ए को प्रायर बोला, सी को प्रायर बोला, डी एंड सी में, ऐसा क्यों? ऐसा भी तो हो सकता है ये प्रायर ना हो। सुनते चलना, जो भी मन करे नोट्स बनाते चलना, जो भी ज़रूरत पड़े इसमें। तो यहाँ प्रायोरिटी ऑर्डर देखने की बात करेंगे। प्रायोरिटी ऑर्डर सुनना, प्रायोरिटी ऑर्डर में पहले देखते हैं atomic number of first atom, first atom, atomic number of first atom, priority order. मैं ऐसे लिखता चलो, लिखते चलना। Atomic order of first atom की बात करूंगा, फर्स्ट एटम की एटॉमिक नंबर बोलने की बात करूं तो क्या है, अगर फर्स्ट एटम की एटॉमिक नंबर दूसरे पॉइंट में लिखूंगा, if the atomic number of first atom is same then we continue for second atom and we continue for third atom and so on, ठीक है। थर्ड अगर पॉइंट में लिखूँ तो बोलूँगा कि यहाँ पे सी, सुनना, सी डबल बॉन्ड ओ का मतलब होता है, थोड़ा देखने वाली चीज़ें हैं, सी ओ ओ मीन्स कार्बन के साथ पहला एटम ऑक्सीजन जुड़ा है, दूसरा एटम भी ऑक्सीजन जुड़ा है, सी डबल बॉन्ड ओ का मतलब। अगर यहाँ सी ट्रिपल बॉन्ड एन का मतलब हुआ, मतलब कार्बन के साथ पहला बॉन्ड नाइट्रोजन है, दूसरा बॉन्ड नाइट्रोजन है, तीसरा बॉन्ड भी नाइट्रोजन है, ठीक है। अगर यहाँ सी एच थ्री लिखा है मीन्स कार्बन के साथ पहला बॉन्ड हाइड्रोजन है, दूसरा हाइड्रोजन, तीसरा हाइड्रोजन। अब प्रायोरिटी देखने की बातें करते हैं, प्रायोरिटी दो मिनट की चीज़ है, तुरंत समझ जाता है इंसान। देखना यहाँ पे प्रायोरिटी की बात करूँ तो सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की बातें करूँगा, ठीक है। प्रायोरिटी देखना है सर, फ्लोरीन एंड आयोडीन में आयोडीन के एटॉमिक नंबर ज़्यादा है, मीन्स ये मोर प्रायर है। इन दोनों में प्रायोरिटी किसकी है, तो ब्रोमीन की सर मोर प्रायोरिटी है। दोनों प्रायोरिटी सेम साइड है तो हम लोग जेड फॉर्म बोलेंगे, जेड उल्टा वाला फॉर्म। बोलो, इजी है ये, इजी है, ठीक है। तो डांस इजी नहीं होते <laughs> यहाँ ये इजी है। देखो यहाँ पे अगर मैं आगे की बात करूँ थोड़ा सा तो सी डबल वन सी और यहाँ पे अगर देखना सी एच थ्री, C H two C H three C N, ठीक है, और यहाँ पे सी ओ, ऐसा बात कर लूँ, ठीक है। यहाँ सी ट्रिपल बॉन्ड एन होता है, सी डबल बॉन्ड ओ होता है, कोई दिक्कत नहीं, ये बात की बात है। पहले हम लोग फर्स्ट कार्बन की प्रायोरिटी देखेंगे। फर्स्ट कार्बन है, इसमें फर्स्ट कार्बन, दोनों की प्रायोरिटी सेम है। अब सेकंड एटम पे आएंगे, यही सी ए सिखा रहा था यहाँ रूल लिख के <laughs> सुनना। दूसरा एटम हाइड्रोजन है, दूसरा एटम यहाँ हाइड्रोजन है, दोनों की सेम है। तीसरा एटम पे आएंगे, तीसरा हाइड्रोजन है, तीसरा यहाँ भी हाइड्रोजन है, सेम है। चौथा एटम पे आएंगे, चौथा एटम भी यहाँ हाइड्रोजन जुड़ा है, यहाँ कार्बन जुड़ा है, मीन्स इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा हो जाती है, समझ लो। अब यहाँ देखो, यहाँ कार्बन है, कार्बन है, प्रायोरिटी सेम है। अगले एटम नाइट्रोजन, नाइट्रोजन ऑक्सीजन में ऑक्सीजन के एटॉमिक नंबर ज़्यादा होती है, मीन्स इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। दोनों priority same side means Z form. बोलो, अगर ये क्लियर हो तो मैं आगे बढ़ूंगा, अगर आगे बढ़ता हूँ तो न्यू पेज को लेके आऊँगा और सबसे पहले बात बताऊँगा E and z form में ही कि अगर ऐसे हो जाए सी डबल बॉन्ड सी, मैं हर टाइप के क्वेश्चंस की तरफ मूव कर रहा हूँ। सी के ऊपर तीन सी एच थ्री ऐसे लगाया एंड सी इसके ऊपर ट्रिपल बॉन्ड सी लगाया, सी एच लगाया, चलो ठीक है। अगर यहाँ पे लगाया सी ट्रिपल बॉन्ड एन लगाया, चलो यहाँ लगाया सी डबल बॉन्ड ओ लगाया, क्लियर है। अगर इन सबको देखें तो यहाँ पे सी है सर, सी है सेम प्रायोरिटी। सी के बाद जो बॉन्ड लिंक हुआ है सी ही हुआ है पहला, यहाँ पे सी के साथ तीन सी एच थ्री है तो सी के साथ पहला सी, दूसरा सी, तीसरा सी, इसके बाद इससे हाइड्रोजन से, इससे भी हाइड्रोजन से जो भी है, इसके बाद हाइड्रोजन, इससे भी क्या है सी के बाद तीन सी एच है, मैं सी सी एंड सी है, ऐसा बनाते हैं ना, अभी बना के दिखाया। तो यहाँ पे फर्स्ट सेम है, दूसरा भी सेम है, इसको मिलाएंगे ये भी सेम है, इसको मिलाए ये भी सेम है, इसके पास एक हाइड्रोजन है तो इसमें भी एक हाइड्रोजन है, लेकिन इसमें बाकी है फिर से हाइड्रोजन ही हैं, इसमें कोई हाइड्रोजन नहीं है, मीन्स प्रायोरिटी इसकी ज़्यादा हो गई लास्ट में जाके, लास्ट में जाके। तो थोड़ी ध्यान रखने वाली चीज़ें हैं। सी डबल बॉन्ड हो तो सी सी दोनों में सेम है, एन एंड ओ तो एन से ओ की प्रायोरिटी ज़्यादा होगी, opposite form means E form बोलेंगे। बोलो, तो प्रायोरिटी ऑर्डर को देखते हुए मैंने सारी चीज़ें क्लियर कराई। थोड़ी सी बात करेंगे आइसोटोप्स जब प्रेजेंट हो तो एटॉमिक मास को देखते हैं। जैसे यहाँ पे दोनों कार्बन ही प्रेजेंट है, सी डबल बॉन्ड सी एक लेते हैं, यहाँ हाइड्रोजन है, यहाँ ड्यूटेरियम है, यहाँ ट्रिटियम है, यहाँ ड्यूटेरियम है, ड्यूटेरियम नहीं, यहाँ हम्म ड्यूटेरियम दे दिया। चलो तो यहाँ पे बोले यहाँ तो cis ट्रांस हो जाएगा, ये तो सिस हो जाएगा, same group same side, cis बोल देंगे, डायरेक्ट सिस बोल देंगे, इसमें तो कोई ये cis ट्रांस नहीं। E and जेड लिखना हो तो क्या लिखोगे, E and जेड लिखना हो तो मोर प्रायोरिटी चेक करते हैं सर E एंड जेड में, मीन्स हाइड्रोजन और ड्यूटेरियम दोनों एटॉमिक नंबर तो वन ही होंगे, लेकिन मास इसके ज़्यादा होंगे तो इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। इन दोनों में प्रायोरिटी किसकी ज़्यादा है तो इसकी ज़्यादा है। तो cis ट्रांस में ये तो सिस हो गया क्योंकि दोनों सेम एटम था तो एक साइड था। E एंड जेड में कौन सा था तो अपोजिट साइड, अपोजिट साइड को ई फॉर्म लिखते हैं।
चलो आई थिंक क्लियर हुई। चलो अगले पॉइंट में चलते हैं, सिन एंड एंटी फॉर्म। सुनना, सिन और एंटी की जब भी बात आएगी तो याद होगा आई थिंक, अगर थोड़ा भी पढ़ा होगा इसके बारे में तो। इसमें दो फॉर्म होते हैं, एक हमारे एजो फॉर्म, एक ऑक्साइम फॉर्म। चलो ऑक्साइम पहले लिख लिया और एजो इधर ही लिख लेता हूँ, क्यों इधर उधर लिखने हैं। एजो फॉर्म दो फॉर्म होते हैं। ऑक्साइम के अगर फॉर्मूला मालूम हो तो सी डबल बॉन्ड एन और एन के साथ ओ एच होता है। चलो इस नाइट्रोजन पे एक लोन पेयर भी होता है, याद रखो, सी एच थ्री, ठीक है, जो भी हो सी एच थ्री। यहाँ हमें डबल बॉन्ड से मतलब है, डबल बॉन्ड के रिस्ट्रिक्टेड बॉन्ड से मतलब है, ठीक है। चलो इसको रखा, सी एच होता है ना, हम्म, चलो एजो फॉर्म की बात करें तो नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन होना चाहिए, ये एजो है। अब देखो ये भी geometrical आइसोमर शो करता है, इसीलिए शुरू मैंने यहाँ पे यही चीज़ें कचरा किया था कि सी डबल बॉन्ड सी होगा तभी ज्योमेट्रिकल होगा, क्या नहीं, एन डबल बॉन्ड एन होगा, ओ की भी औकात होगी तो ओ भी बनाएगा, लेकिन ओ की औकात नहीं है, ओ डबल बॉन्ड से ज़्यादा बनाता ही नहीं है यहाँ पे। लेकिन नाइट्रोजन तीन तीन बॉन्ड बनाएगा, दो इधर और एक इधर, और एक लोन पेयर होने के कारण ये बना सकता है अपना, ठीक है। तो यहाँ पे आ, कोई ग्रुप जुड़ा हो, यहाँ भी कोई ग्रुप जुड़ा हो, मान लेते हैं सी एस थ्री जुड़ा हो, यहाँ भी सी एस थ्री जुड़ा हो, चलो चलो जो भी हो, P S three, C S three, P H, जो भी जुड़ा हो, कोई दिक्कत नहीं। अब देखते हैं इन दोनों का आइसोमर्स कैसे शो करते हैं। सुनना बस थोड़ा सा ध्यान देना हो जाएगा। इस C A double bond N है, एक साइड ओ एच है, एक साइड लोन पेयर है। लोन पेयर की प्रायोरिटी कभी भी ज़्यादा लेंगे ओ एच के कंपेयर में, मीन्स इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। अच्छा चलो यहाँ पे एक साइड हाइड्रोजन है, एक साइड सी एच थ्री है, दोनों ग्रुप बनाने होंगे ना। अब सर ऐसा ही स्ट्रक्चर क्यों बनाया, ऐसा ही नहीं बनाओ, इसके अपोजिट भी बना लो। सी डबल बॉन्ड एन, इस साइड ओ एच, इस साइड लोन पेयर, इस साइड सी एच थ्री ऊपर में इस बार, और इस बार नीचे में एच, दोनों को ही बना लो। E and z form को ही तो बता रहे हैं। तो यहाँ पे ये E and cis geometrical isomer show करेगा, लेकिन इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, इधर में इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, तो सेम साइड है, सेम साइड को बोलते हैं सिन, एंटी में उल्टा है, ये तो नाम ही से क्लियर है। यहाँ देखो इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, यहाँ इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है, तो एंटी बोलो, तो लोन पेयर की प्रायोरिटी ज़्यादा होती है ओ एच के कंपेयर में। ये थोड़ा सा ध्यान रखना, बहुत सारी बुक्स में ये लिखा है कि if O H and H are in same side, O H और एच सेम साइड में है तब सिन होता है। ऐसा याद करने की जरूरत नहीं है, लोन पेयर की प्रायोरिटी ज़्यादा है ओ एच से, ऐसे थोड़ा सा दिमाग को सेट करो, काम हो जाता है, ठीक है। चलो इसमें देखते हैं, तो इसकी भी लोन पेयर से, यहाँ भी लोन पेयर से, तो यहाँ तो दो दो लोन पेयर से सर, दोनों लोन पेयर सेम साइड, तो सिन मीन्स आराम से इसको बोल सकते हैं नाइट्रोजन और दोनों lone pair same side, C S three C S three, तो ये हो जाता है सिन, ठीक है। और दोनों लोन पेयर अपोजिट साइड तो हो जाता है एंटी। ये थे अपने syn and anti form. Cycloalkane की बात कर ले थोड़ा सा, साइक्लोएल्केन में कैसे होते हैं सुनना। साइक्लोएल्केन में, साइक्लोएल्केन में ये खासियत है थोड़ा, वो जो मैं बात किया था यहाँ पे कि क्या एस पी टू कार्बन होना ज़रूरी है, तो ये कंडीशन यहाँ पे आके गलत होता है। सुनना यहाँ पे साइक्लोएल्केन में कभी भी ये फॉर्म है, सुनना यहाँ पे एक मिथाइल है, यहाँ पे एक मिथाइल है, तो ये geometrical आइसोमर शो करता है, जबकि ये कार्बन एस पी थ्री है, फिर भी यहाँ geometrical isomerism शो होता है, इसलिए कंडीशन एस पी टू होना ज़रूरी नहीं है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना। इसका ज्योमेट्रिकल कैसे शो करेगा सर, मैं समझा नहीं, ऐसा बोल सकते हो, मैं समझाता ना, क्या ज़रूरी है इतनी जल्दी हड़बड़ाने की। यहाँ देखो, अगर यहाँ पे ये जो सी एस, ये सी एस थ्री है, ये सी एस थ्री है, इसके पास एक हाइड्रोजन भी होंगे, एक हाइड्रोजन भी होंगे। अगर यहाँ पे सी एस थ्री जो है आगे की तरफ है वेज फॉर्म पे, और डैश फॉर्म पे है सी एस थ्री, तो ये हो गया ऑपोजिट डायरेक्शन, एक सी एस थ्री आगे तो दूसरा सी एस थ्री पीछे, मीन्स हम लोग बोलेंगे ट्रांसफॉर्म ऑपोजिट। अगर यहाँ पे यही चीज़ ऐसे होता कि ये भी वेज पे होता सी एस थ्री और डैश पे भी क्या होता सी एस थ्री, ये सी एस थ्री है, जब कुछ भी नहीं लिखता हो तो मिथाइल होता है ना, तो यहाँ दोनों C S three sorry dash पे ही होता सेम साइड में, ये भी आगे की तरफ सी एस थ्री है और ये भी आगे की तरफ सी एस थ्री है, means these are cis form. बोलो तो साइक्लिक, uh, आइसोमर्स हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। बोलो इसमें कोई दिक्कत? हमारे पास एक क्वेश्चन है, which of following shows geometrical isomerism. मैं इधर में क्वेश्चंस को लिखता, ठीक है, देखना इधर, अगर ऐसा हो यहाँ सी एल यहाँ सी एल, कौन geometrical isomerism शो करेगा? चार कोना का है, यहाँ पे दो सी एल है, यहाँ दो बी आर है, क्या ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा? नहीं करेगा सर, दोनों सेम सेम ग्रुप है ना। आपने यहीं पे क्या बताया था शुरू में कि दोनों अपोजिट ग्रुप होनी चाहिए, ए तो ये बी होनी चाहिए, दोनों सेम नहीं होनी चाहिए geometrical आइसोमर होने के लिए। यहाँ पे दोनों सेम सेम ग्रुप हो गए, यहाँ सी एल सी एल, यहाँ बी आर बी आर, दोनों सेम ग्रुप हो जाते हैं, तो ये geometrical आइसोमर शो नहीं करेगा। ये शो करेगा बिल्कुल सर, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, एक क्लोरीन है, एक हाइड्रोजन है, एक क्लोरीन है, तो ये शो करेगा। अगला ऑप्शन है यहाँ पे एक और ऐसे ही है ट्रिपल, और इसमें है सी एल तीनों जगह, C L C L C L. कुछ लोगों को ये समझ में आता है ये सिमेट्री है इसलिए नहीं करता है, अरे घंटा का सिमेट्री, geometrical आइसोमर में सिमेट्री नहीं देखना है, ये करता है फिर, ठीक है। Geometrical isomer, number of geometrical isomer बताता हूँ कैसे निकालते हैं, फिर यहाँ पे देख लो। नंबर ऑफ geometrical आइसोमर निकालने की बात होगी, नंबर ऑफ geometrical आइसोमर कहाँ कितना होगा, तो यहाँ पे अगर देखें, इधर में देखते हैं थोड़ा सा, अगर C H double bond C H single bond C H double bond C H, इधर भी सी एच थ्री है, इधर भी सी एच थ्री है, सुनना, तो यहाँ पे number of geometrical isomer two to the power N होता है, माइनस नंबर ऑफ सिमेट्री होता है, number of symmetry, number of symmetry है तो लगा लेंगे यहाँ पे। जैसे एग्जांपल बोले तो यहाँ पे अगर यहाँ से कट करें तो जो इधर है वही इधर है, means these two are symmetrical, तो टू टू द पावर टू लिखेंगे, दो जगह नंबर ऑफ geometrical आइसोमर होगा, एन है नंबर ऑफ डबल बॉन्ड, तो यहाँ पे हो जाएगा two to the power two minus one means three number of geometrical isomer हो जाएंगे। अगर मैं पूछूँ एक क्वेश्चन देके थोड़ा से क्वेश्चंस की बात कर लूँ, यहाँ पे मैं क्वेश्चंस लिखता, देखना यहाँ पे कि ये geometrical आइसोमर शो करेगा कि नहीं।
पीछे की तरफ है, ठीक है, सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ पे ये आगे की तरफ था, ये पीछे की तरफ है, सी एच थ्री। ये कौन सा आइसोमर है दोनों? तो लोगों को लगता है ये ट्रांस आइसोमर, सर ये आगे की तरफ है, ये पीछे की तरफ है, दोनों एक दूसरे का अपोजिट है, ट्रांस। मैं बोलता हूँ ये geometrical आइसोमर ही नहीं है। पहली बात ये क्लोज नहीं है, साइक्लिक नहीं है तो डबल बॉन्ड होना ज़रूरी है। चलो डबल बॉन्ड नहीं है, चलो ये साइक्लिक भी कर लिया, अब ये क्लियर हो जाएगा कि ये ज्योमेट्रिकल नहीं है, साइक्लिक होता तो होता। चलो ये डबल बॉन्ड भी कर लिया, अब बताइए ये क्या कौन सा आइसोमर है? तब ये हो जाएगा क्योंकि एक हाइड्रोजन होगा यहाँ पे, तो हाइड्रोजन आगे की तरफ आ जाएगा और यहाँ पे हाइड्रोजन पीछे की तरफ चला जाएगा। अब ये साइक्लिक है तो ये ज्योमेट्रिकल शो कर सकता है। ये सब थोड़ी सी ध्यान में रखने वाली बातें हैं। अब कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले की तरफ चलते हैं geometrical isomerism के, कि नंबर ऑफ geometrical isomerism कैसे निकालेंगे। सुनना, नंबर ऑफ geometrical आइसोमर, एक मैंने एक ऐसे ही कंपाउंड लिखा, यहाँ आर वन लिखा, यहाँ आर टू लिखा, मान लेते हैं सी एच थ्री हो, सी एच थ्री हो, सी टू एच सिक्स हो, सी टू एच फाइव हो, सी टू एच फाइव हो, दोनों साइड ऐसे ऐसे कुछ भी सेम कंपाउंड भी हो सकता है, R one R one R two अलग अलग भी हो सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा कंक्लूड करूंगा, if R one not equal to R two, अगर आर वन आर टू के बराबर नहीं हुआ तो आर वन आर टू बराबर नहीं तो अनसिमेट्रिकल कंपाउंड है। अनसिमेट्रिकल कंपाउंड में कोई भी चीज़ें माइनस नहीं करनी है, टू टू द पावर एन जो फॉर्मूला होती है नंबर ऑफ जी आई निकालने की, वही निकालूंगा। N is number of G I centre, number of G I centre, ये आराम से ये जो जनरल है जेन्युइन है वही निकाला। लेकिन जैसे ही ये सिमेट्री प्रोड्यूस करता है R one is equal to R two, then हमारे जितने जी आई होने चाहिए उससे थोड़ी सी कम आ जाती है जी आई। अब कितनी कम आएगी तो n is equal to odd and n is equal to even, दोनों में अलग अलग आती है। कैसे, फॉर्मूला थोड़ा सा नोट करेंगे। यहाँ पे जो फॉर्मूला होता है टू टू द पावर, यहाँ फॉर्मूला होता है G I is equal to two to the power, थोड़ा सा मैं लिखता है इधर में देखना, two to the power n minus one, ठीक है, plus two to the power p minus one. ये फॉर्मूले पे नंबर ऑफ जी आई निकालते हैं। सुनना, अब इस पे थोड़ा सा n is equal to odd होगा, n is equal to odd होगा तो p की वैल्यू जो होगी वो होगी n plus one by two. N is equal to even होगा तो p is equal to direct होगा n बाई टू, ताकि वो टू के मल्टीपल में हो। तो ऑड जब होता है तो वन ऐड करके इवन बनाते हैं ताकि वो टू से कैंसिल हो सके, और इवन है तो टू डायरेक्ट टू से डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये हो जाते हैं अपने। जैसे एग्जाम्पल की अगर बात करें, थोड़ी सी एग्जाम्पल की, तो अगर मेरे पास ये कोई कंपाउंड है C H two double bond C H single bond C H double bond C H two, ठीक है, ऐसा कोई कंपाउंड है, ठीक है। इसमें बोल रहा है कि नंबर ऑफ, अ, जी आई कितने होंगे, तो यहाँ पे आराम से जी आई निकाल सकते हो। सुनना, यहाँ पे दिखता है कि नंबर ऑफ जी आई जीरो है बिकॉज यहाँ पे एच एच है, कंडीशन दोनों सेम हो जाएगा ना। यहाँ देखो सी डबल बॉन्ड सी तो है लेकिन दोनों हाइड्रोजन है, तो यहाँ पे नो जी आई। फिर ऐसे ही यहाँ पे भी एच एच है, नो जी आई, लेकिन इसके कुछ आइसोमर, सॉरी, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे जिसमें कि यहाँ जी आई शो कर सकता है, इसका यहाँ शिफ्टिंग, इसका यहाँ शिफ्टिंग, बॉन्ड का रनिंग रेजोनेंस जो तुम लोगों ने पढ़ा होगा, C H two positive, single bond C H, double bond C H, single bond C H two negative, electron इधर गया तो निगेटिव पॉजिटिव, इसमें एक सिस ट्रांस बन सकता है, तो दो आइसोमर होंगे, two to the power one means two, G I two कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं दूसरी एग्जांपल लूँ तो यहाँ पे सी एच थ्री सुनना, C H double bond C H single bond C H double bond C H single bond C H double bond C H, बस रहने देते हैं, single bond C H three. यहाँ देखना ये आर वाली ग्रुप है और सुनना number of double bonded means geometrical isomeric centre एक दो एंड तीन है, means N is equal to three और similar R one is equal to R two condition है। चलो R one is equal to R two में हम लोग का जब R one is equal to R two होता है तो two to the power N नहीं लगा सकते बिकॉज ऑफ सिमेट्रिकल रीजन, यहाँ से सिमेट्री होगा, यहाँ से सिमेट्री होगा, दो सिमेट्रिकल होगा, तो फॉर्मूला क्या लगाते हैं, two to the power N minus, अब two to the power sorry N minus one power में plus two to the power P minus one, ये लगाते हैं जी आई का फॉर्मूला, यहाँ से अपने को मिल जाएगा, ठीक है। अब ये थ्री ऑड है, ऑड है तो पी की वैल्यू एन, पी की वैल्यू जो है N plus one by two करेंगे, तो यहाँ पे two to the power three minus one plus two to the power P की वैल्यू क्या रखेंगे, three plus one by two minus one, means यहाँ पे number of G I two to the power two four plus two to the power four minus one three, यही आएगा ना, two four, two plus two minus one sorry one, that is equal to six. तो नंबर ऑफ जी आई ऐसे कैलकुलेट करने होंगे सिक्स, ठीक है। कंटिन्यू।